पती से विवात के बाद घुसे में आई महिला ने जोपड़ी में आँग लगा कर ली दो मासुमों की चान जी हाँ मधिपदीश के इंदौर सहर से एक बड़ी खबर सामने आ रही है दरसल यहां सोमवार रात को एक बड़ी घटना में एक महिला को गिरफतार किया गया है इस महिला ने जोपड़ी में आग लगाने का आरोप स्विकार कर लिया है बताया जा रहा है यह महिला उन दो बच्चियों की बुआ है जो आग में जिन्दा जल गई थी इस महिला का एक यूवक के शाथ रिष्टा चल रहा था और उसी के कुछ समय पहले विवाद भी हुआ था सोमवार को चोईत्राम सबजी मंडी में एक जोपड़ी में आग लगने की वज़े से छा साल की मुसकान और चार साल की नंदू की मौध हो गई थी पुलिस ने ततकाल जाख शुरू करते हुए आज यानी मंगलवार को इस मामले में बड़ा खुलासाद करते हुए आरोपी महिला को गिरफतार कर लिया है पुलिस ने दावा किया है कि आरोपी महिला बर्खा ने गुसे में आकर जोपड़ी में आग लगा दी थी जबकि उसे पता था कि जोपड़ी में दोनों बच्चिया सो रही है